एक महिला को एक पुरुष की तुलना में उसके जीवन काल में अधिक बीमारियों का सामना करना पड़ता है महिलाओं को लगभघर महीने कुछ न कुछ परेशानी होती है फिर चाहे उनके चेहरे पर दाने हो या उनकी मासिक धर्म की समस्या महिलाओं को पुरुष की तुलना में अधिक जोड में दर्द वख शरीर के अन्य भागों में दर्द की समस्या का सामना करना होता है कुछ रोग तो महिलाओं को ऐसे भी होते है कि वो हर किसी से उसके बारे में खुल कर बाद भी नहीं कर सकती और अपने रोग के साथ ही उन्हें घर का सारा काम भी करना होता है ऐसे में अगर हम आपको बता दे एक ऐसे पौधे के बारे में जो महिलाओं के सभी रोग का काल है जिसके मात्रा सेवन भर से महिलाओं के सभी रोग अपने आप ठीक होने लगते है यह एक ऐसा पौधा है जिसको महिलाओं के हर रोग का काल होता है इसको इस्तमाल करके महिलाओ के सो सेकंड ज्यादा बीमारीयों से चुटकारा पाया जाता है। यह पौधा हर किसी के घर में मिल सकता है। अपामार्ग वर्चिता का पौधा। जानिए अपामार्ग वर्चिता के फायदे। बुखार ठीक करे। किसी भी तरह का बुखार क्यूंग न हो तो आपको कोई और दवायां लेने की जरूरत नहीं है, इस पौधे का रस निकले और इसका सेवन शहेद के साथ करे, ऐसा करने से कुछ ही समय में आपको इस समय असया से चुटकारा मिल जाएगा. प्रतौंधी में लाबदायक प्रतौंधी रोग में यह पौधा बहुत ही लाबदायक होता है, इसके उप्योग से सिर्फ तीन ही दिन में रतौंधी से चुटकारा पाया जा सकता है, इसके लिए इस पौधे के पाउडर को छे ब्राम की मात्रा में रात को पानी के साथ ले, इसका तीन दिनों तक सेवन कर यह बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, पेट फूलने की समस्या, यह समस्या होने पर इस पौधे का सेवन करने से बहुत ही जल्दी फायदा देखने को मिलता है, इसलिए पेट के रोगी को इसका सेवन जरूर करना चाहिए, बचा के रोग दूर करे, अगर आपको किसी भ प्रकार के तवचा के रोग हो तो आपके लिए यह पौधा बहुत अच्छा साबित हो सकता है, इस पौधे के पानी उबाल कर उस उबले हूँ, ए पानी को रोगी पूरी तवचा पर लगाए, तो तवचा के सारे रोग कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएंगे, अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक, कॉमेंट और शेय कीजिए, ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यूँ